नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
आस्था का महापर्व छठ पूजा आरंभ हो चुका है और शनिवार को व्रती महिलाओं ने खरना किया। शाम को खरना कर पारण किया गया। इसके बाद परिवार व पड़ोस के लोगों में प्रसाद बांटा गया। इस दौरान परिवार के लोगों के अलावा अन्य ने व्रती महिलाओं के पैर छुए और बेहतर जीवन के लिए आशीर्वाद मांगा। यह बताते चले कि छठ पूजा के दूसरे दिन व्रती महिलाओं के द्वारा खरना करने के बाद से निर्जल व्रत आरंभ हो गया। यह व्रत सोमवार सुबह तक चलेगा। आइए जानते हैं कि छठ पूजा के तीसरे दिन क्या होता है। छठ पूजा के तीसरे दिन शाम चार बजे छठ घाट पर लोगों के आने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। यहाँ पर व्रती महिलाएं जल में डूबते हुए सूरज को अर्घ्य देगी। इसके बाद छठ घाट से वापस घर लौटेगी। हालांकि इस दौरान उनका निर्जल व्रत जारी रहेगा। तीसरे दिन छठ घाट पर जाने से पहले व्रती महिलाएं सुबह उठकर स्नान कर ठेकुआ, पेड़ा सहित अन्य मिष्ठान बनाएगी। इस दौरान परिवार के अन्य लोग भी मदद करेंगे। इस दौरान स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाएगा। चार दिनों तक चलने वाले इस महापर्व को करने के पीछे मान्यता है कि महिलाएं अपने बच्चों की लंबी आयु और उनके स्वास्थ्य के लिए व्रत करती है। यह छत्तीस घंटे तक निर्जल व्रत चलता है। पहला दिन न्याय खाई के साथ शुरू होता है। दूसरे दिन खरना और इसके बाद पारण होता है। छठ पूजा कार्तिक शुक्ल की षष्ठी को मनाया जाता है। बिहार यूपी के लोग इस पर्व को बहुत धूमधाम से मनाते हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।